नर्मदे_हर, जय भोलेनाथ। माँ नर्मदा की परिक्रमा करते हुए समुद्र की पंचकोसी परिक्रमा करने चले आए हैं। माँ नर्मदा की परिक्रमा का जब ख्याल आया था, एक विचार पैदा हुआ था कि मैया की प्रदक्षिणा करेंगे, तभी से मैया के तट पर बने हुए कुछ घाट बहुत आकर्षित करते थे, बहुत अपनी तरफ खींचते थे। उसमें से एक शूलपाणी का क्षेत्र था जो लगातार आकर्षित करता था, रोमांचित करता था कि जाने कैसा होगा, जाने कैसे वहां लोग रहते होंगे, परिक्रमा की जाने क्या-क्या मुसीबतें होंगी। शूलपाणी का पूरा इलाका पार करके आया। बहुत ही मनोरम, बहुत ही सहज और सरल जीवन, वहां पहाड़ की चुनौतियां, सब कुछ देखकर जहां एक तरफ मन गदगद हुआ, वहीं दूसरी तरफ तनिक सा दुख भी हुआ कि ये भी इस देश का एक राज्य का हिस्सा है, महाराष्ट्र का नंदुरबार जिला, मध्य प्रदेश का बड़वानी जिला, जहां संसाधन बहुत कम हैं, जहां हमारे जीवन की बहुत मूलभूत ज़रूरतें भी पूरी ठीक से नहीं होती। इसके बाद जब दक्षिण तट पूरा हो गया, विमलेश्वर महादेव के घाट पर पहुंचे भरूच में, फिर नाव से पार करके उत्तर तट पर मीठी तलाई आए। दक्षिण तट की पूरी परिक्रमा करके उत्तर तट की परिक्रमा शुरू करने का विचार हुआ। तभी समुद्र की पंचकोसी परिक्रमा करने का ख्याल भी आया। इस पंचकोसी परिक्रमा के बारे में भी खूब सारी बातें सुन रखी थी, बहुत सारा भय था जो इसकी कथा में था, बहुत सारे मिथक थे जो इसकी कथा में थे। तो लगा कि इसे भी देखा जाए, दरअसल ये पंचकोसी क्या है। समुद्र को तो माँ नर्मदा की तरह पार कर नहीं सकते, समुद्र के एक सिरे से पहुंचकर गोल गोल घूमते हुए पूरी प्रदक्षिणा करते हुए फिर उसी सिरे तक नहीं आ सकते। सागर माँ नर्मदा की तरह दयालु नहीं है, दरअसल वह पुरुष है, स्त्री नहीं है ना, ममता नहीं है उसके पास, और कम से कम उतनी तो नहीं है जितनी माँ नर्मदा के पास है। उन्होंने अपने तट दे रखे हैं, अपने कूल किनारे दे रखे हैं, अपना जल दे रखा है। पियो, प्रसाद ग्रहण करो और चलते रहो, प्रदक्षिणा करते रहो। उन्होंने बड़ी बड़ी पहाड़ियाँ दी हैं, खेत खलिहान दिए हैं, नदी नाले दिए हैं, खाइयाँ दी हैं। सब में इतना आकर्षण दिया है कि बस उस मनोरम दृश्य को देखते रहो और चलते रहो। भजन करना चाहो तो भजन करते रहो, चिंतन करना चाहो तो चिंतन करते रहो। और इस देश को समझना है, इसकी संस्कृति को समझना है, इसकी परंपरा को समझना है तो समझते चलो। समुद्र की पंचकोसी करने का जब ख्याल आया तो ये लगा कि इस पाँच कोस में क्या-क्या देखा जा सकता है, इस पाँच कोस में क्या-क्या होगा। हमारे यहाँ पाँच कोस का मतलब लगभग पंद्रह किलोमीटर होता है। खासकर जो हिंदी बेल्ट है वहाँ कोस की गणना एक कोस में तीन किलोमीटर माने जाते हैं। लेकिन जब यहाँ समुद्र की पंचकोसी करने लगे तो जो एक अनुमान लगाया उसमें ये लगभग पाँच किलोमीटर का यहाँ एक कोस है और इस तरह इस पंचकोसी में लगभग पच्चीस किलोमीटर चलना होता है। तो जब इसकी शुरुआत होती है, मीठी तलाई में रात को आकर रुकते हैं, इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो हरि के धाम आते हैं, हरि धाम आश्रम आते हैं। यहाँ भगवान विष्णु के अवतार, भगवान राम, भगवान शिव, सुखदेव महाराज, इन सब के मंदिर हैं, बहुत आकर्षक हैं, लेकिन थोड़ा उपेक्षित हैं। इसके बाद आते हैं तो भगवान परशुराम की तपस्थली मिलती है। भगवान परशुराम द्वारा स्थापित किए गए, उनके द्वारा उद्भूत किए गए भगवान शिव के दर्शन होते हैं। ये भी बहुत ऊर्जा का क्षेत्र है, लेकिन ये भी थोड़ा उपेक्षित है। चारों तरफ अतिक्रमण है। इसकी उपेक्षा देखकर बहुतेरे लोग यहाँ से वापस चले जाते हैं, यहाँ से लौट जाते हैं और पंचकोसी का ख्याल छोड़ देते हैं। इसके बाद जो क्षेत्र आता है वो परशुराम क्षेत्र के अंतर्गत ही लखा बाबा की समाधि का स्थल आता है। लखा बाबा लक्ष्मण दास महाराज थे, जिन्हें बाद में जन मन लखा बाबा के नाम से जानने लगा। लगभग 400, साढ़े चार सौ, पाँच सौ साल पहले उन्होंने यहाँ तप किया था, साधना की थी और लोटेश्वर भगवान भोलेनाथ की आराधना की थी। तो उनकी आराधना स्थली, उनकी तपस्थली और उनकी समाधि स्थली ये है। लखी गांव है।
लखा बाबा हैं। गुरु पूर्णिमा पर यहाँ उनके बहुतेरे शिष्य उत्तर प्रदेश से, हरिद्वार से दर्शन के लिए आते हैं। कहा जाता है कि लखा बाबा भी, लक्ष्मण दास महाराज भी हरिद्वार के ही थे और यहाँ आकर उन्होंने साधना की थी और यहीं समाधि ली थी। यहाँ तक का रास्ता बहुत आसान है, सड़क मार्ग है, चलना जरा भी कठिन नहीं है। इसी बीच आपको सेज स्पेशल इकोनॉमिक जोन देखने को मिलेगा भरूच का। काफ़ी बड़ा इलाका है, काफ़ी बड़ा क्षेत्र है। यहाँ बहुत बड़ी बड़ी कंपनियाँ हैं, उन कंपनियों के अपने उत्पादन क्षेत्र हैं, कारखाने हैं। इसे भी देखा जा सकता है। ये किसी मंदिर से कम नहीं है, ये किसी परिक्रमा का पुण्य देने से कम नहीं है। अपने देश की आर्थिक उन्नति को देखना, अपने देश में कितना कुछ बदल रहा है, कितना उत्पादन हो रहा है, उसको निहारना, उसको समझना भी एक तरह की परिक्रमा है। इस देश को समझने की प्रक्रिया है, परिक्रमा है। इस देश की आर्थिक स्थिति को समझने की परिक्रमा है। यहाँ से भगवान भूतनाथ के लिए रवाना होते हैं। यह थोड़ा कठिन क्षेत्र माना जाता है, लेकिन जो मां नर्मदा की परिक्रमा करके शूलपाणेश्वर की झाड़ियों से होकर आता है, उसके लिए तो ये तनिक भी कठिन नहीं है। लखा बाबा से जब निकलते हैं, उनके समाधि स्थल से जब निकलते हैं, तो थोड़ी दूर तक, समंदर तक आने के लिए तो पक्की रोड है और इसके बाद समुद्र के किनारे किनारे चलते रहते हैं। एक तरफ झाड़ियां हैं और एक तरफ खूब सारा खुला मैदान। वैसे ये जो खुला मैदान है ये सागर का क्षेत्र है, खंभात की खाड़ी का इलाका है, क्योंकि यहाँ नमक जमा हुआ है। इससे ये समझ में आता है कि लहरें यहाँ तक आती हैं, लहरों का कार्यक्षेत्र यहाँ तक है, लहरों का दखल यहाँ तक है। सागर यहाँ तक, यहाँ निवास भले न करता हो, लेकिन यहाँ टहलने जरूर आता है, यहाँ विहार करने जरूर आता है। तो एक तरफ सागर का पूरा इलाका है और दूसरी तरफ झाड़ियां हैं, कांटेदार बबूल की झाड़ियां, ऐसी झाड़ियां कि जिससे निकलना जरा मुश्किल है, उसमें कांटे बहुत अधिक हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि यह असंभव है, क्योंकि कुछ नर्मदा प्रेमियों ने, नर्मदा भक्तों ने, माँ रेवा के पुत्रों ने उस पर एक राह बना दी है, उसे निकलने के लिए रास्ता दे दिया है। छोटे छोटे चिन्ह बना रखे हैं, जिनको पढ़ते हुए, जिनको देखते हुए, जिन्हें समझते हुए आप भगवान भूतनाथ तक आ सकते हैं, भूतनाथ मंदिर तक बड़े आराम से, सहजता से आ सकते हैं। कहीं कहीं थोड़ा कीचड़ मिलने की आशंका रहती है, अगर मौसम में ज़रा सा थोड़ा नमी आई या फिर पानी गिरा तो वो कीचड़ हो सकता है, लेकिन आम तौर पर यह सूखा रहता है और चलने लायक रहता है। संभल कर चलने की ज़रूरत इसलिए है क्योंकि बबूल की बड़ी बड़ी झाड़ियाँ हैं तो उसकी टहनियाँ टूटकर रास्ते में गिरी रहती हैं और कांटे बड़े बड़े उसके चुभने की आशंका रहती है। अगर वो कांटे चुभेंगे तो जूते के अंदर से भी पाँव तक पहुँच सकते हैं। बस ज़रा सा ये ख्याल ज़रूरी है और माँ की परिक्रमा करते हुए ये ख्याल तो सदा ज़रूरी है। आप माँ के तट पर चलते हैं तब भी संभल कर चलना होता है। आप जब यहाँ तक आ जाइए, भगवान भूतनाथ तक, भूतनाथ के मंदिर तक, तो फिर सब कुछ बहुत अनुपम है। ये जहाँ हम बैठे हैं भगवान भोलेनाथ के पास, शिवलिंग के पास, ये पांडव की तपस्थली है। पांडव जब वन के लिए निकले थे, राजसत्ता प्राप्त करने का उनके भीतर एक द्वंद्व चल रहा था, उस बीच वनवास में थे, तब यहाँ वे आए थे और ये जो शिवलिंग है उसकी स्थापना उन्होंने स्वयं की थी। पीछे एक कुंड है, ये कुंड भी उन्होंने ही बनाया था। सागर है एक तरफ और सागर के आसपास का पूरा पानी खारा है, लेकिन इस कुंड का पानी मीठा है, ऐसा बताया जाता है, क्योंकि अब ये कुंड जर्जर हो गया है। इसमें जो बहुत ज़रा सा पानी है वो इतना गंदा है कि उसे चखा नहीं जा सकता। लेकिन हमारे पुरखे अगर ये कहते हैं, हमारे पूर्वज अगर ये कहते हैं, हम जिन्हें जानते समझते और जिन पर भरोसा करते हैं, अगर वे कहते हैं कि इसका पानी मीठा था तो ज़रूर मीठा रहा होगा। अगर हमारी परंपरा, हमारी लोक श्रुति, लोक मान्यता, हमारी देशज मान्यता अगर ये कहती है कि यहाँ पांडवों ने तप किया था और स्वयं उन्होंने अपने हाथ से इस शिवलिंग को स्थापित किया था, तो ज़रूर रहा होगा। भगवान भूतनाथ की प्रतिमा कहते हैं हजारों साल पुरानी है। ये मंदिर भी 500 साल से अधिक पुराना है। इतनी पुरातन जो हमारी आध्यात्मिक परंपरा है, अगर उसके संपर्क में आए तो अपने आप एक ऊर्जा भीतर प्रवेश करती है, एक आनंद भीतर प्रवेश करता है, एक परमानंद भीतर प्रवेश करता है और आपको इस परिक्रमा में होने का असली अर्थात बताता है, असली मतलब बताता है। जब आप परिक्रमा में निकलते हैं, चाहे वो मां नर्मदा की परिक्रमा हो या फिर समुद्र की परिक्रमा हो, पंचकोसी ही सही, तो आप जल को समझते हैं, अपनी संस्कृति को समझते हैं, अपनी आध्यात्मिक परंपरा को समझते हैं और उन स्थलों को समझते हैं जहां हमारे पुरखे कितने श्रम के बाद, कितने आविष्कार के बाद, कितनी गलियों को खोजने के बाद पहुंचे होंगे।
आज इतने संसाधन होने के बाद, मोबाइल का नेटवर्क होने के बाद, मोबाइल पर एक दूसरे से रास्ता साझा करने की सुविधा के बाद यहाँ पहुँचना कठिन होता है। तो उस समय जब इन मंदिरों में रहने के लिए हमारे पुरखे आए होंगे, यहाँ बैठकर उन्होंने साधनाएँ की होंगी, अपने मन के आत्मा के भीतर तमाम आविष्कार किए होंगे, तब यहाँ पहुँचना कितना कठिन रहा होगा, कितना दुष्कर रहा होगा। और फिर ये कैंपस तो बहुत अद्भुत है, ये परिसर अत्यंत आध्यात्मिक है। एक तो अभी यहाँ सड़क की भीड़ भाड़ नहीं आई है, अभी यहाँ बाजार उस तरह से दाखिल नहीं हुआ है, बाजारू लोग नहीं आए हैं। यहाँ परकम्मावासी भी बहुत कम आते हैं। सागर की पंचकोसी बहुत कम परिकम, परिक्रमा करने वाले लोग लगाते हैं। उस वजह से यहाँ अभी बहुत शांति है, एक अखंड शांति है। और उसी शांति में विहार करने के लिए, भ्रमण करने के लिए बहुत सारे मोर आते हैं। मैंने इतनी संख्या में एक ही परिसर में लगभग 25 से 50 मोर एक ही परिसर में कभी इस तरह से नहीं देखे। वो भी पूरी तरह से खुले हुए, वे अपने मन से इधर उधर घूमते रहते हैं, दाना चुगते रहते हैं। कबूतरों की संख्या बहुत अधिक है, वो खूब सारे यहाँ घूमते रहते हैं, नील गाय घूमती रहती हैं। तो ये पूरा परिसर मनुष्यों से उतना खाली है और उसकी भरपाई यहाँ जानवर करते हैं, पक्षी करते हैं और यहाँ की जो शुद्ध हवा है, जो शुद्ध वातावरण है, वो करता है। तो जहाँ आदमी कम है, जहाँ आदमी की पहुँच कम है, जहाँ आदमी का दखल कम है, वहाँ प्रकृति बहुत अधिक सुखी है, वहाँ प्रकृति के चेहरे पर मुस्कान बहुत अधिक है। तो ये भगवान भूतनाथ का जो परिसर है, पांडवों की तपस्थली का जो परिसर है, उनके द्वारा स्थापित किए गए शिवलिंग का जो परिसर है, ये अपने आप में ऐसा परिसर है जो आपको अपनी अंतर यात्रा करवाता है, अपने अंतर्मन में ले जाता है, स्वयं से स्वयं की बातचीत होने का अवसर देता है। आमतौर पर जो भी परकम्मावासी यहाँ आते हैं वो एक दिन ठहरते जरूर हैं। वे कोशिश करते हैं कि यहाँ रुकें और यहाँ की शांति को अपने भीतर भर कर ले जाएँ, यहाँ के परमानंद को अपने भीतर उतार सकें, क्योंकि ये परमानंद, ये आध्यात्मिक शांति, ये मनोशांति मिलने में जाने कितने बरस लगते हैं, ये शांति प्राप्त करने में जाने कितनी तपस्या करनी पड़ती है, जाने कितनी साधना करनी पड़ती है। और अगर थोड़ा चलकर हम यहाँ तक आ जाएँ और अगर सागर की परिक्रमा के बहाने ही सही हम यहाँ तक पहुंचे, तो हम अपने आप तक पहुँचते हैं। वैसे सागर की जो पंचकोसी परिक्रमा है, वो आम तौर पर माना ये जाता है, लगता ये है, महसूस ये होता है कि सागर के तट पर होती होगी, बिल्कुल सागर के साथ साथ होती होगी, लेकिन ऐसा नहीं है। सागर थोड़ा दूर रह जाता है और परिक्रमा मंदिरों की होती है, शिव मंदिरों की होती है। आठ से नौ शिव मंदिर इस पूरे क्षेत्र में पड़ते हैं। हमारे ऋषियों की, देवताओं की तपस्थली भी इस पूरे मार्ग पर, पंचकोसी मार्ग पर पड़ती है। इसलिए अगर हमें अपनी आध्यात्मिक परंपरा पर विश्वास है, अगर हमें अपनी सांस्कृतिक परंपरा पर विश्वास है, अगर हमें अपने देश की बहुत प्राकृतिक खूबसूरती पर विश्वास है, तो इस रास्ते से ज़रूर गुजरना चाहिए। इस परिक्रमा का आनंद भी ज़रूर लेना चाहिए। नर्मदे_हर।